स्वांस स्वांस में नाम ले विर्था स्वांस नखो ना जाने के स्वांस में आवन हो नहो फिर स्वांस के तरफ हम लों मुड़े स्वांस आपनों जितने दिन इस आश्रम में हो या आश्रम से बाहर काम में जाते हो अपने स्वांस के प्रतिस सजग रहो तब हम उस पर काम करें स्वांस के प्रतिस सजग रहो कुछ मत करो चल रहे हो चलते रहो काम कर रहे हो काम करो असनान करो ज़ाड़ो दो जो भी काम करो हो काम करो लेकिन स्वास के प्रतिस सजग रहो स्वास जा रहा है तो उसके सांथ जाओ आ रहा है उसके सांथ आओ भगवान खृष्ण कहते हैं नशा के अग्रभाग में देखो यह नशा का अग्रभाग है हलाकि इस पर बहुत बड़ी भ्रांतियां है बहुत लोग नशा का अगरभाग यहां कह दिया है बहुत लोग हिर्दे कह दिया है बहुत बड़ी भ्रांतियां है स्वास जो जा रहा है वह देखो एदित तुमको स्वास दिखाई पड़ गया ठीक ठीक तो आधा काम हो गया आधा काम ही आगे मुझे बताना होगा स्वांस एक मिनट में पंद्रह बार ब्रिधिंग लेते हो स्वांस लेते हो चोविस घंटा में 16 जोविस घंटा में 16 चलता है पुली मैथमेटिस है इस तरह से चानवे करोड ब्रिधिंग लेते हो चानवे करोड में 166 का भाग देगा 120 वरस आजाएगा यानि 120 वरस की आफकी आयू कॉंस्टेंट है अब कम बेसिक क्यों हो रहा है उमर तुम्हारा कम और बेसिक क्यों हो गया क्यों तुम देव बन गया क्यों प्रित जोनी में चला गया कैसे तुम अपने दुखों का निवारन करेगा और कैसे दुखी आत्माओं का भी निवारन कर शकता है इसकी भी कला आर्ट इसमें च्छिपा हुआ है जैसे से तुम इसमें प्रवेश करेगा इसका अंतर जगत का रहा से खुलते जाएगा खुलते जाएगा यह हम लोग च्छिपा हुआ है हम लोग के बाहर दोड़ते हैं सबसे नजदीक है या स्वांस नजदीक है ना आँख हमारी बहुत नजदीक है लेकिन आँख पर हमेरे तब तक ध्यान नहीं जाएगा जब तक से आँख में दर्द नहीं हो जाता है आँख में जब दर्द होने लगता है तब आँख पर ध्यान चला जाता है तब आँख के डाक्टर के यह दोड़ने लगते हैं उसी तरह से हम अपनी स्वास पर एदि एक छण के लिए है स्वास अंदर रह जाए तू पर भी मरा बाहर गया तू पर भी मरा और इस ब्रिदिंग को आपने हाथ में नहीं दिया गया है प्रमात्मा एदि देख، लो जितना स्वास चलाना है चलाओ तक तुम बंद कर के सो जाता फिर मरा हुआ मिलता प्रमात्मा तुम्हारे हाथ में इसको नहीं दिया इसको अपने हाथ में लिया कागनेच तुम पर भी स्वास नहीं है तुम ही पर भी स्वास नहीं है कि तुम अपना स्वास ठीक चला पाएगा और सरीर की सारी इंद्रियाएं खुली है ना बंद है केवल दो ही इंद्रियाएं खुली है नाक और कान दो ही ने खुला है और सब को तुम बंद कर सकते हो कान और नाक को बंद करने का अधिकार तुम पर मरमात्मा नहीं दिया एदिन दोनों को दे देता तुम जम बंद करता किसी की बात सुनता नहीं सुनता जब मन करता पत्नी को सुना देता उसका सुन नता नहीं बन कर लेता जाओ चिलाती रहो इसलिए इस पर प्रमात्मा विश्वास नहीं किया यह दोनों को खोल दिया प्रमानेंट कोई बंद करने को उपाई भी नहीं किया बुद्ध और मावीर का आप लोग फोटो देखा है भगवान शंकर का भी फोटो देखा होगा पूरी आखे बंद नहीं है आज मैं उसका रहस बता देता हूं आधा खुली आधा बंद है इस तरह से कि तुम लोग समझता है कि नहीं लोग आख जब बंद ध्यान करता है तो आंखे पूरा Capeं बंद कर लेता है हम पुछते हैं क्या जिसी शूर्दास ची और जान आखे बंद कर लेने से इस काम हो जा था बहगवान शूर्दास डिए बना देते हैं कि निपढ़ है पढ़े लिखे आत्म बिद्वान होते हैं। कुझे सुन लेगा, याद हो जाएगा, मेमुरी शक्तिते जो जाती है। तो लोग बराईपुर आस्रा में गया होगा, एक हमारे यहां से लालू जादव है। अवर, एक अवर है हर खूब, पठेल है सायद। दोनों नीपढ़ है, किसी तरह से अपना नाम लिख लेता है। दोनों जब संस्किर्ट बोलने लगागा, यहां से कितने लोग गये थे, वो आकर हमसे कते हैं। कुरी जी बड़ा पंडित था ना, विद्वान था काशी का ना लोग, दोनों संस्किर्ट बोलने लगेगा, कबीर साहब की दोहा चुपाईयां बोलने लगेगा, तुम लोग चुप होकर आवाख होकर देखने किसी वार कुई कारण नहीं होगा। यह पित्वता जो है तथा कथित बिद्वता रटा रट करके बोज हो जाता है, जिस तरह से गधे पर सास्त्र बांध तो, और उस सास्त्र से गधे को कोई मतलम नहीं होता है, उसी तरह से इसे कोई सब्वास्ता नहीं होता है, बोज हो जाता है। इस इसने मैं कहता हूँ कि सास्त के चकर में मत पढ़ो सास्ता के चकर में पढ़ो शास्ता वह प्रबुत्व गुरु होता है जो तुम्हेरे दसम द्वार को खोल देता है जब तुम्हेरे दसम द्वार खुल जाता है तम तुम गुधत्त को प्राप्त कर जाते है